सोनी ग्रहम एक ऐसा आत्मी जिसने 1966 में आत्मत्या कर ली आत्मत्या के बाद ग्रहम का दिल दूसरे इंसान को डोनेट कर दिया दोस्तो हैरानी की बात ये है कि वो इंसान जिसके अंदर ग्रहम का दिल धड़क रहा था वो ग्रहम की पतनी से बात करता था और उसे मिलने भी जाता था और मज़े की बात यह है कि कुछ दिनों के बाद उन दोनों की शादी भी हो गई पर कुछ सालों बाद जो हुआ वो वाकई में हैरान कर देने वाला था क्योंकि कुछ सालों के बाद उस आत्मी ने फिर आत्मत्या कर ली ठीक पहले ग्रहम ने आत्मत्या की थी पर दोस्तों इन दोनों की मौत के पीछे का कारण क्या था वो आज भी नहीं पता चल पाया है दोस्तों ये जान कर आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जुरूर बताईएगा और ऐसी वीडियो जोर पाने के लिए चैनल को सब्स्राइब कर दीजे